और पहला मुकाबला जो आज के दिन का खेला गया था इसी ग्रुप में, उसमें वेस्ट बंगाल और पंजाब के बीच में जो संघर्ष हुआ हमारे सामने करती हुई नजर आ रही। जो इसके पहरेदार हैं, रेफरी हैं, वो के रामदासन हैं, असिस्टेंट रेफरी लिजू वैम और असिस्टेंट Muraleedharan और फोर्थ official होंगे जतिंदर Singh.
Today's chief guest, Shri Shapat Shah, he is the executive committee member of Gujarat State Football Association.
जबकि टीम जैसी हमारे स्क्रीन पे आ जाएगी हम आपको पढ़ के सुनाएंगे। लेकिन ये एक कड़ा संघर्ष यहाँ पर घरेलू team, एक तरफ Gujarat और दूसरी तरफ Karnataka.
He will be escorted by Shri Mayank Buch, the
Ashish
जी हाँ, बिल्कुल मेज़बान team है Gujarat, जिन्हें कि इन राष्ट्रीय खेलों में जगह मिली है।
AIFF Finance Committee member for players introduction.
और जैसा कि आप जानते हैं कुल मिलाकर आठ टीमें हैं, जिसमें से सात टीमें वो हैं जो कि संतोष ट्रॉफी में पहले स्थान पर रही थी और मेज़बान गुजरात को इन खेलों में शामिल इसलिए किया गया है कि वो हालांकि पहली आठ टीमों में नहीं थी संतोष ट्रॉफी की रैंकिंग का जहां तक सवाल है, लेकिन क्योंकि वो मेज़बान टीम है इसलिए आज उन्हें टीम में शामिल किया गया है। इस समय दोनों टीमों का परिचय विशिष्ट अतिथि से आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पर। गुजरात की टीम नीले रंग की जर्सियों में और नीले रंग के नेकर्स में, जबकि कर्नाटक की टीम जो है पीले रंग के नेकर्स में और लाल और मैरून रंग की जर्सियों में। जैसा कि महेश ने कहा कि आज का जो ग्रुप बी का पहला मुकाबला था वेस्ट बंगाल और पंजाब की टीम के बीच, वो काफी कांटे का रहा, जिसे अंततः पश्चिम बंगाल की टीम ने दो एक से जीतने में कामयाबी हासिल की।
उसके बाद मोइनुद्दीन जो कि कप्तान है, रुद्र रुद्रराज सिंह, अक्षय, डैरेन हिल, ब्रजेश कुमार और दूसरी तरफ अब कर्नाटक की टीम जो आपके सामने होगी।
गुजरात की टीम आप जान चुके हैं, थोड़ी ही देर में हम आपको कर्नाटक की टीम के बारे में बताएंगे। कर्नाटक की टीम में आज हैं भानु प्रकाश, इसके अलावा ख्वायर खपम Singh, Sudhir Kotikela, Emmanuel Derrick, Elan Meitei, Ryan Wilford, Kiran Saravanan, Deepak, Edwin Rosario, Satish Kumar, V Surendra Prasad और टीम के कोच ई सिवा मनी। मोहिद्दीन जो कि टीम के कप्तान हैं, तैयार हैं किक ऑफ के लिए। बैक पास के साथ ही खेल शुरू होता हुआ मध्य रेखा मध्य पंक्ति में गेंद को संभाले हुए वहां पर लेफ्ट फुल बैक के स्थान पर गेंद को संभाला था और बाएँ फ्लैंक में एक हल्का सा फॉरवर्ड पास दिया था, लेकिन इसी बीच गेंद एक बार फिर से वहाँ पर लेफ़्ट फुल बैक के पास पहुँची और बैक पास के रूप में उन्होंने अपने गोल रक्षक की तरफ़ बढ़ा दिया। अजमल ने वहाँ पर गेंद को एक बार फिर से फॉरवर्ड पास के रूप में बढ़ाया था आगे की तरफ़, लेकिन इसी बीच गेंद दूर वाले छोर से थ्रो इन के लिए बाहर निकल गई। थ्रो इन अपने ही हाफ़ में गुजरात की टीम को इस समय गेंद को संभालने की कोशिश अक्षय के द्वारा वहाँ पर, लेकिन एक बार फिर से उनके पाँव से लगती हुई गेंद बाहर चली गई और इस समय ये थ्रो इन है वहाँ पर कर्नाटक की टीम के लिए। कर्नाटक के भानु प्रकाश थ्रो इन लेने के लिए तैयार हैं। गेंद को उन्होंने दिया था अपने साथी खिलाड़ी एडविन के लिए और क्रॉस किया वहाँ पर, लेकिन सीधा गोलरक्षक के पास अजमल ने गेंद को संभाला और अपने राइट फुल बैक के खिलाड़ी को दे दिया है इस समय अनिरुद्ध के पास। अनिरुद्ध का थ्रू पास, लेकिन बीच में ही गेंद को छीना कर्नाटक के खिलाड़ी ने। मध्य रेखा के आसपास कर्नाटक के खिलाड़ी गेंद को अपने कब्जे में बनाए हुए और एरियल पास वहाँ पर, लेकिन देखना यह है कि क्या कर्नाटक के खिलाड़ी वहाँ पर गेंद को अपने कब्जे में कर पाएँगे या फिर नहीं। लेकिन जिस तरह से वहाँ पर गेंद को अपने कब्जे में करने की कोशिश की थी सतीश ने, वो गलत माना और गुजरात की टीम के लिए ये फ्री किक। गुजरात की टीम फ्री किक लेने के बाद इस समय बैक पास के रूप में गोलरक्षक अजमल के पास गेंद पहुँची, समानांतर पास के रूप में गेंद को पहुँचाया है वहाँ पर साथी खिलाड़ी के पास और राइट स्टॉपर का एक लंबा चिप जो कि पहुँचता हुआ कर्नाटक के हाफ में, लेकिन सुरक्षा पंक्ति में राइट स्टॉपर ने वहाँ पर गेंद को हेड द्वारा क्लियर कर दिया और वहाँ पर कोई मौका नहीं। फ्री किक इस बीच गुजरात की टीम के लिए। गुजरात की टीम के खिलाड़ी अजमल बल्कि अनिरुद्ध हैं वहाँ पर और अनिरुद्ध ने पास दिया। कर्नाटक के खिलाड़ी एक बार फिर से गेंद को लेकर आगे बढ़ने की कोशिश करते हुए, लेकिन सेंट्रल डिफेंडर ने गेंद को अपने कब्जे में किया वहाँ पर और जैसे ही देखा कि कर्नाटक के खिलाड़ी बहुत तेज़ी के साथ उनकी तरफ आ रहे हैं, वहाँ पर एल्बर्ट ने बैक पास के रूप में अपने गोल रक्षक की तरफ गेंद को बढ़ा दिया। एल्बर्ट इस समय डेरिन के पास गेंद, राइट फुल बैक गुजरात की टीम के गोल रक्षक के साथ वन टू वन खेलने का प्रयास जो कि घातक सिद्ध हो सकता है और वही हुआ, गेंद उनसे छीनी और इसके साथ ही गोल।
और जैसा कि हम कह रहे थे कि घातक सिद्ध हो सकता है, लगातार एक दूसरे से खेलने का प्रयास, वो वहाँ पर महँगा पड़ा गुजरात की टीम को और जैसे ही गेंद को छीनने की कोशिश की वहाँ पर सफल हुए गुजरात कर्नाटक के खिलाड़ी और तेरह नंबर की जर्सी में वहाँ पर गेंद को संभाला था मैतई ने और जैसे ही उन्होंने समानांतर पास दिया था, बिल्कुल गोल के सामने कोई मौका नहीं था, आसानी के साथ उन्होंने गेंद को गोल के अंदर पहुँचा दिया और इस तरह से कर्नाटक की टीम को एक शून्य की बढ़त हासिल हो चुकी है।
कर्नाटक की टीम ने और एक आक्रामक और रुख अपनाकर यहाँ पर आक्रमण करते हुए 22 नंबर के खिलाड़ी काफ़ी तेज़ी के साथ वहाँ पर गोल पोस्ट की तरफ़ दागा उन्होंने, लेकिन कामयाब नहीं रहे और ये मौका फिर जाता रहा यहाँ पर कर्नाटक की टीम की तरफ़ से, क्योंकि एडविन रोसीरियो थे जो कि कप्तान है अच्छा प्रयत्न उन्होंने किया था और मौका भी था, लेकिन उनका जो शॉट है वो कहीं बाहर की तरफ़ निकला और फिर खेल आगे बढ़ता हुआ। निरंतर रणनीति यहाँ पर सफल होती हुई नज़र आ रही है। पाँच, चार और एक की व्यूहरचना के साथ यहाँ पर लगी हुई है कर्नाटक की टीम। पहले ही दबाव बढ़ाने की उनकी कोशिश जो थी वो रंग लाती हुई यहाँ नज़र आ रही है। उनके सारे सेंटर फॉरवर्ड और विंगर, स्वीपर उनके बिल्कुल मुस्तैदी के साथ यहाँ पर लगे हुए हैं इस मैच को खेलने में। तो कोई भी मौका यहाँ पर जो कर्नाटक को मिलेगा, मैं नहीं समझता कि यहाँ से चुकने वाले हैं। और एक लंबा तजुर्बा उनके पास, अनुभव, और दूसरी तरफ़ यहाँ पर ग्यारह नंबर की जर्सी पहने हुए गुजरात के खिलाड़ी, माफ़ करिए, यहाँ पर एमा मुलुन डेरेक जो कि कर्नाटक के थे, उन्होंने गेंद को अपने सीने से रोका और फिर थ्रोइन इस समय पक्ष में है कर्नाटक के। अच्छा थ्रोइन बिल्कुल कगार पर टच लाइन के, लेकिन वहाँ पर नियंत्रित नहीं कर पाए एलांगमम और फिर से खेल इन प्ले और मौका वहाँ पर जो मौका मिला था हवा में उनकी जो केक थी लहराई और गेंद कहीं पर और पैर कहीं पर घूमता हुआ नजर आया, जिसकी वजह से एक मौका जो वहाँ मिला था। गोलकीपर बिल्कुल सामने थे उस समय गुजरात के अजमल, लेकिन मौका चूका और फिर खेल आगे बढ़ता हुआ, जबकि चार नंबर के खिलाड़ी यहाँ पर संघर्ष करते हुए परमार धर्मेश और एक दूसरे को वहाँ पर दो नंबर के खिलाड़ी इस समय प्रयत्न में सफल होते हुए, जहाँ पर भानु प्रकाश सिंह का सवाल है और गेंद को सौंप दिया उन्होंने गुजरात के पक्ष में।
तो गुजरात की टीम इस समय एक गोल से पिछड़ी हुई है कर्नाटक के खिलाफ और एक बार फिर से वहाँ पर अजमल गोलरक्षक गेंद को संभाले हुए। पहला गोल जिस तरह से वो और डेरिन फ्लिप आपस में एक दूसरे को पास देते रहे काफ़ी लंबे समय तक, उसका खामियाजा उन्होंने भुगता था खेल के चौथे मिनट में और एक गोल आसानी से दागने में कामयाब रहे थे वहाँ पर सुधीर। और पेनल्टी बॉक्स के अंदर इस समय पाँच खिलाड़ी गुजरात के हेड द्वारा गेंद को अपने नियंत्रण में करने की कोशिश, लेकिन पूरी तरह से कामयाब नहीं। कर्नाटक की टीम प्रत्याक्रमण पर काफ़ी तेज़ी के साथ इस समय गेंद को समानांतर पास के रूप में वहाँ पर निकाला था। दाईं तरफ़ फ्लैंक बदलते हुए पेनल्टी बॉक्स के ऊपर लेफ़्ट फुटर लगाया और यहाँ पर जिस तरीके से ये कोशिश कामयाब होते हुए एक क्षण के लिए ऐसा लगा था कि शायद गोल रक्षक वहाँ पर गिरे हैं और देखना ये है कि क्या रेफरी ने वहाँ पर ये गोल दिया है या फिर नहीं, या उससे पहले ही उन्होंने वहाँ पर सीटी बजा दी थी अपनी। लेकिन फ़िलहाल कर्नाटक की टीम को निश्चित रूप से
Goal, scored, uh, goal for Karnataka. Goal scored by jersey number 24, Chandigarh.
ये गोल मिला है और दो शून्य के बढ़त कर्नाटक इस तरह से हासिल कर चुका है।
बहुत ही अच्छी बढ़त यहाँ पर हासिल करती हुई कर्नाटक की टीम, जो चेहरे हैं थोड़े से नाराज़ नज़र आ रहे हैं और फिर वहाँ पर बैक पास दिया अपने खिलाड़ी के पास। गुजरात को नए सिरे के साथ, एक नए मंसूबे के साथ आगे बढ़ना होगा, खेल को आगे बढ़ाना होगा और डेरेन फिलिप इस समय वहाँ पर गेंद को सरकाते हुए अपने सामने वाले खिलाड़ी के पास, छोटा पास उनका अल्बर्ट के पास, अल्बर्ट ने दी अपने बाएँ तरफ़, वहाँ पर बाएँ तरफ़ बिल्कुल कगार पर खड़े हुए टच लाइन के जो कि लेफ़्ट फॉरवर्ड हैं, वहाँ पर अक्षय, उन्होंने फिर अपने सहयोगी खिलाड़ी के पास दिया, लेकिन थोड़ी सी गलती वहाँ पर हुई तो थ्रो इन मिला है वहाँ पर कर्नाटक की टीम को और फ्री किक है वहाँ पर कर्नाटक की टीम के लिए और ये किक बिल्कुल गोल पोस्ट के पास वहाँ पर हेडर हेडर करते हुए उसे बाहर निकालने की कोशिश की और यहाँ पर कोशिश हो रही है सुधीर द्वारा कि वो गोल पोस्ट में गेंद को पहुँचाए और बाईं छोर पे उनके जो सेंटर फॉरवर्ड खड़े हुए उनके पास गेंद को पहुँचाने कर और सतीश के पास गेंद पहुँचाने की उन्होंने कोशिश की थी, लेकिन बाहर निकलती हुई गेंद और इस बार फिर वहाँ पर कर्नाटक के खिलाड़ी तेज़ी के साथ आक्रमण, एक गोल बन सकता है वहाँ पर, जिस तरह से ड्रिबलिंग किया वहाँ पर। लेकिन थोड़ी सी मैं समझता हूँ कि जो अचंभे थोड़ा विचार करने में जो वक्त उन्होंने गंवाया, उससे वो मौका भी वहाँ पर छूटा। डिफेंडर से सुरेंद्र प्रसाद थे वहाँ पर और एक जो शॉट ले लेना चाहिए था, उन्हें किक ले लेनी चाहिए थी, वो नहीं ली उन्होंने। थोड़ी सी दुविधा में थे और उसका फ़ायदा मिला कि सुरक्षित रही गुजरात की टीम। दो शून्य से बढ़त हासिल है यहाँ पर कर्नाटक की टीम के पास।
एक बार फिर से गेंद अक्षय के पास। अक्षय ने समानांतर पास दिया, फ्लैंक बदलने की कोशिश उनकी। दाईं तरफ़ से मोइनुद्दीन, टीम के कप्तान, लेफ़्ट फुटर, ग्राउंडर, लेकिन कोई भी खिलाड़ी वहाँ पर उस गेंद तक पहुँचने में कामयाब नहीं, सिवाय गोलरक्षक के। गोलरक्षक दीपक ने वहाँ पर गेंद को अपने कब्जे में ज़रूर ले लिया है और अंततः उन्होंने गेंद को उठाया जब देखा कि गुजरात का एक खिलाड़ी स्ट्राइकर बिल्कुल उनके नज़दीक पहुँच चुका है। अपने साथी खिलाड़ियों का स्थान देख रहे हैं और एक लंबा लॉब लगाकर गेंद को उन्होंने पहुँचा दिया गुजरात के हाफ़ में। लेफ़्ट स्टॉपर ने गेंद को हेड द्वारा क्लियर करने की कोशिश की, लेकिन एक बार फिर से गेंद कर्नाटक के खिलाड़ियों के पास। चिप किया पेनल्टी बॉक्स के अंदर, लेकिन कोई भी खिलाड़ी वहाँ पर मौजूद नहीं है। गोल रक्षक ने गेंद को क्लियर कर दिया। गोल रक्षक अजमल के पास गेंद और बाएँ फ्लैंक में इस समय खेल चलता हुआ, जबकि कर्नाटक की टीम को दो शून्य की बढ़त हासिल है मेजबान गुजरात पर।
गेंद जा रही है, देखिए एक रणनीति के तहत वहाँ पर आगे बढ़ते हुए अल्बर्ट और पास दिया उन्होंने उनके सहयोगी खिलाड़ी के पास और वहाँ पर फाउल और किक इन, वहाँ पर जो फ्री किक मिली है वहाँ पर गुजरात की टीम को, उसमें मोइनुद्दीन कप्तान देख रहे हैं अपने खिलाड़ियों को कि कौन कहाँ पर खड़ा हुआ है, कहाँ पर ये गेंद देने के बाद गोल में तब्दील की जा सकती है, इसका अनुमान लगाकर मोइनुद्दीन ने ये हल्का सा डायगोनल पास अपने सहयोगी खिलाड़ी के पास दिया। फिर से गेंद उनके पास आती हुई वहाँ पर ब्रजेश ने दी और गोल पोस्ट के बिल्कुल पास पहुँच गए थे, लंबी लंबी डग भरते हुए वहाँ पर कप्तान, लेकिन जो सोच कर उन्होंने जो पास दिया था वो पास, वो गेंद वहाँ तक उनके पास तक नहीं पहुँच पाई और बिल्कुल कगार पर वहाँ पर जूझते हुए सारे खिलाड़ी गेंद का पोजीशन लेने के लिए और इस बार मौका मिल सकता है, लेकिन उसे अपने हाथ पैरों से बिल्कुल साफ सुथरे ढंग से निकाल लिया था। दो नंबर के खिलाड़ी इस समय आगे बढ़ते हुए अनिरुद्ध, लेकिन लहराता हुआ और डर से वहाँ पर अंदर दागने की जो कोशिश थी ठीक से आ, सर पर नहीं ले पाए और गेंद गोल पोस्ट के बाहर चली गई। जो मौका बन सकता था वहाँ पर मोइनुद्दीन और उनके सहयोगी द्वारा वो यहाँ से जाता रहा, ठीक से हेडर नहीं ले पाए थे अक्षय।
बढ़िया प्रयास था, एक अच्छी कोशिश कप्तान मोइनुद्दीन के द्वारा, बिल्कुल सटीक किक थी और वहाँ पर अगर अक्षय का हेडर थोड़ा सा लक्ष्य की तरफ़ होता और बेहतर तरीके से, तो निश्चित रूप से जो जीत बढ़त का अंतर है वो कम किया जा सकता था। कर्नाटक इस समय दो शून्य से आगे है। आक्रमण बाईं तरफ़ से करने की कोशिश, लेकिन गेंद को संभाला वहाँ पर गुजरात के मध्य पंक्ति के खिलाड़ी ने और गेंद को इस समय अपने कब्जे में किए वहाँ पर धर्मेश, लेकिन जिस तरह से उन्हें बाधा पहुंचाई गई उसके परिणाम स्वरूप ये फाउल कर्नाटक के खिलाफ फ्री किक गुजरात को हमारे नजदीक वाले छोर पर लंबा चिप करते हुए गेंद को दूर वाले छोर की तरफ़ निकाल दिया है। कर्नाटक के खिलाड़ी गेंद को अपने कब्जे में करने की कोशिश में, लेकिन वहाँ पर गेंद को छीनने का प्रयास किया। देखना है कि जिस तरह से ये प्रयास किया क्या वो गलत था? जी हाँ, बिल्कुल गलत था और यहाँ पर ये फ्री किक मिलता हुआ गुजरात की टीम के खिलाड़ी को। गुजरात के कप्तान मोइनुद्दीन काफ़ी ऊर्जावान खिलाड़ी हैं, दोनों फ्लैंक्स में लगातार शफल कर रहे हैं। इस समय मैदान के दाईं तरफ़ वाले हिस्से में हैं और संभवतः अपनी टीम के फ्री किक स्पेशलिस्ट हैं और इस बार ये फ्री किक और हेड द्वारा गेंद को गोल में डालने का जो प्रयास था वो एक बार फिर से विफल होता हुआ कोशिश की थी वहाँ पर ब्रजेश कुमार यादव ने, लेकिन गेंद गोल पोस्ट के दाईं तरफ़ से होती हुई, नियर पोस्ट से होती हुई बाहर चली गई और इस तरह से उसका कोई लाभ वहाँ पर नहीं।
कर्नाटक दो शून्य की बढ़त बनाए हुए, जबकि पहले हाफ़ का लगभग 19 मिनट का खेल पूरा हो चुका है। ब्रजेश के पास गेंद, एक बार फिर से समानांतर पास के रूप में एक दूसरे को छोटे छोटे पास देकर आगे बढ़ने की कोशिश में। लेफ़्ट फ्लैंक से ज़्यादातर आक्रमण अब तक देखे गए हैं गुजरात की टीम की तरफ़ से, जबकि कर्नाटक की टीम के खिलाड़ी एक बार फिर से प्रत्याक्रमण करने की कोशिश करते हुए गुजरात के हाफ़ में शून्य चार से वो हारे थे और आज भी कर्नाटक शुरुआती मिनट में ही न केवल उन्होंने बढ़त हासिल की, बल्कि अपनी बढ़त को मज़बूत करते हुए अब तक दो गोल दाग पाने में कामयाब हो चुके हैं।
उसे कैच किया, हल्के से पास दिया अपने सहयोगी खिलाड़ी के पास, जो कि वो अब किक दे रहे हैं, लेकिन ये किक उनकी गलत साबित हुई, जो क्योंकि बीच में ही रोक लिया था उसे इमाउल ने। और अब 22 नंबर के खिलाड़ी इस समय आगे बढ़ते हुए कप्तान एडविन बहुत खतरनाक खिलाड़ी हैं, लेकिन एक भूमिका बनाया था उन्होंने, पास अच्छा दिया था, लेकिन उस पास को रोक नहीं पाए तेरह नंबर के जर्सी पहने हुए एलांग बुलम एलांग्रम, और निश्चित रूप से कोई फ़ायदा नहीं मिला इस समय कर्नाटक की टीम को। कर्नाटक की टीम और एक तरफ़ घरेलू टीम गुजरात, जहाँ पर इस छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल का आयोजन किया गया है। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल का आयोजन 36 स्टेट और 36 sports में चलता हुआ है खेल, जुड़ेगा इंडिया जीतेगा इंडिया के स्लोगन के अंतर्गत चलता हुआ ये मुकाबला। और उस आज के दिन का पुल बी का ये दूसरा मुकाबला कर्नाटक और गुजरात के बीच। थ्रोइंग वहाँ पर कर्नाटक के खिलाड़ी ने की, थोड़ी सी जद्दोजहद हुई, थोड़ा सा संघर्ष हुआ, थोड़ा सा वहाँ पर टैकल करने की कोशिश हुई, रोकने की कोशिश हुई। अंततः अब यहाँ पर कर्नाटक के खिलाड़ी 11 नंबर के उन्होंने सामने की तरफ़ पास दिया इमौल ने, और गेंद इस समय पोजीशन में है थ्रोइन के रूप में यहाँ पर गुजरात के। थ्रोइन के साथ अच्छा किक, लेकिन कप्तान वहाँ पर थे जो कि इंतजार कर रहे थे कि शायद उन्हें मौका मिले। और मुझे ऐसा लग रहा है कि आशीष मोइनुद्दीन की जो बॉडी लैंग्वेज है उसे देखते हुए ऐसा लग रहा है कि अगर उन्हें मौका मिलेगा तो वो निश्चित रूप से प्रयत्न करेंगे और भुलाने की पूरी कोशिश करेंगे।
जी हाँ, अभी तक फ्री किक लेते समय तो काफ़ी प्रभावित किया है उन्होंने। दो फ्री किक ली हैं और एक फ्री किक पे तो लगभग गोल होता हुआ भी नज़र आया था, लेकिन अंततः गोल हुआ नहीं वो। दाईं तरफ़ से क्रॉस आता हुआ पेनल्टी बॉक्स के अंदर, लेकिन तारीफ़ करनी होगी वहाँ पर कर्नाटक के खिलाड़ी की।
और कर्नाटक की टीम जो कि एक मजबूत टीम समझी जाती है इस श्रृंखला की, इस टूर्नामेंट की, उन्होंने आते ही अपने प्रभाव को दिखाया था और 10 मिनट के अंतराल में ही दो गोल दाग दिए थे। यहाँ इस समय आगे बढ़ते हुए धर्मेश परमार और गेंद को अकेले ही लेकर उन्होंने लगभग दाहिने छोर से मिडल ऑफ the ground जिसे कहते हैं वहाँ तक पहुँचे थे और ये खतरा हो सकता है वहाँ पर मोइनुद्दीन अपने बाईं तरफ से क्या आक्रमण कर पाएँगे। अब तीसरी बार वहाँ पर उन्हें रोका गया। क्या ये पेनाल्टी किक होगी नहीं और एक मौका, जैसे कि मैंने कहा था कि मोइनुद्दीन एक ऐसे खिलाड़ी नज़र आ रहे हैं, इतने तेज तर्रार खिलाड़ी नज़र आ रहे हैं गुजरात के कि उन्हें अगर मौका मिलेगा तो वो चूकने वाले नहीं, लेकिन चूक उनसे भी हो गई। और
लेकिन यहाँ तारीफ करनी होगी महेश कि सुरक्षा पंक्ति बिल्कुल चौकस थी, उन्हें कोई गैप उन्होंने नहीं दिया कि जहाँ पर वो अपना लेफ्ट फुटर लगा सकें, अन्यथा ज़रूर वहाँ पर परीक्षा हो सकती थी गोलरक्षक की।
बिल्कुल बिल्कुल, जैसे कि मैंने कहा कि पाँच सुरक्षा पंक्ति के हिसाब से खिलाड़ी रखे और इस बार आगे बढ़ते हुए यहाँ पर कर्नाटक के खिलाड़ी काफ़ी तेज़ी के साथ गोल पोस्ट में पहुँचे हैं और वहाँ पर गेंद उनसे छीनती हुई नज़र आई, जबकि सुधीर वहाँ पर थे, बैक पास दिया। इस समय सुरेंद्र के पास और वहाँ पर अच्छी तरह से बचाव करते हुए आगे बढ़ते हुए यहाँ पर गुजरात के खिलाड़ी इस समय परमार धर्मेश और मोइनुद्दीन एक अच्छा तालमेल देखने को मिल रहा है। दूसरी तरफ़ से ब्रिजेश यादव अपने तरफ़ से कोशिश करते हुए और बाएँ छोर का क्षेत्र पूरा खाली है और अब जाकर डिफेंडर और वहाँ पर पहरेदारी के लिए रूप मौजूद हुए हैं। तो मौका ज़रूर बन रहा है। एक मौका जो खतरनाक खिलाड़ी थे गुजरात की तरफ़ से मोइनुद्दीन, जो कि कप्तान है, उन्हें मौका मिला था, लेकिन सुरक्षा पंक्तियों ने इस तरह की दीवार खड़ी कर दी, इस तरह का कश्मकश जाल बुन दिया उनके सामने कि इसके पहले कि वो कुछ कर पाए, गेंद बाहर निकल गई थी और एक मौका वहाँ पर निश्चित रूप से गुजरात यहाँ पर गुजरात की टीम ने खोया और बचाव किया वहाँ पर अच्छी तरह से, जहाँ तक कर्नाटक का सवाल है। फ्री किक वहाँ पर मिली रही है वहाँ पर गुजरात के खिलाड़ियों को। 10 नंबर के खिलाड़ी मोइनुद्दीन खुद ये किक लेने के लिए तैयार। जानते हैं, समझते हैं खेल की परिभाषा, खेल की परिस्थिति, खेल पर किस तरह से नियंत्रण रखना है। डायगोनल किक और वहाँ पर गिरते हुए ज़मीन पर रोका गोलकीपर ने पीछे जाने से और दीपक ने एक बचाव किया अपने टीम का। दो शून्य की बढ़त इस समय कर्नाटक के पास।
अच्छा बचाव दीपक के द्वारा, निश्चित रूप से प्रशंसा की जानी चाहिए उनकी, लेकिन मोइनुद्दीन का भी ये फ्लैग किक काफ़ी बढ़िया था और अपनी टीम के लिए अब तक जितने भी उन्होंने कोशिश की है फ्लैग किक या फ्री किक लगा करके, वो काफ़ी सराहनीय हैं और काफ़ी ऊर्जावान खिलाड़ी प्रतीत हो रहे हैं अपनी टीम के लिए, जहां तक गुजरात की टीम के कप्तान मोइनुद्दीन का सवाल है। इस बीच वहां अवसर कर्नाटक की टीम के लिए,
उन्हें रोका, वंचित किया यहाँ इस समय आगे बढ़ते हुए आदित्य झा और तेज़ी के साथ वहाँ पर गोलकीपर आगे निकले। देख रहे हैं कि गोंद गोल पोस्ट से, गोल लाइन से बाहर निकल जाए तो फ्री किक मिले और वही हुआ। फ्री किक मिलेगी, गोल किक वहाँ पर लेंगे वहाँ पर गोलकीपर। और यहाँ पर ड्रिंक्स इंटरवल, थोड़ा सा जलपान का समय। आशीष, काफ़ी धूप निखर चुकी है।
हालांकि एक दो अवसर जरूर मिले उन्हें पेनल्टी बॉक्स के अंदर और खासतौर से वो अवसर जो कि इन इनडायरेक्ट किक थी मोइनुद्दीन ने ली थी और वहां पे उस गेंद को गोल में तब्दील करने का जो प्रयास किया था अक्षय ने, वो विफल रहा था।
बिल्कुल बिल्कुल हुआ यही कि जो मौके मिले, एक दो मौके मिले और एक बार तो गोल पोस्ट में बिल्कुल कगार पे खड़े हुए थे मोइनुद्दीन, लेकिन सुरक्षा पंक्तियों ने उन्हें मौका नहीं लेने दिया। फिलहाल ड्रिंक्स इंटरवल के बाद खेल फिर से शुरू होता हुआ वहां पर और गोलकीपर गोल किक करते हुए वहां पर किक ऑफ करते हुए खेल आगे बढ़ता हुआ और
Right stopper back, left footer लगाकर गेंद को उन्होंने दाएँ फ्लैंक में निकाला है। देखना है कि क्या वहाँ पर एक अवसर बन सकता है कर्नाटक की टीम के लिए या फिर नहीं, लेकिन इस बीच वहाँ निश्चित रूप से ये काफ़ी खतरनाक फाउल था। तेरह नंबर के खिलाड़ी गेंद की तरफ़ जाने की कोशिश कर रहे थे मतई, और गुजरात के खिलाड़ी ने वहाँ पर जिस तरीके से चार्ज करते हुए उनको गिराया, रेफरी निश्चित रूप से उससे खुश नहीं होंगे, चेतावनी ज़रूर देंगे और फ्री किक भी निश्चित रूप से इस समय कर्नाटक की टीम के लिए।
ये काफ़ी महँगा साबित हो सकता है यहाँ पर ये फ्री किक, क्योंकि गोल पोस्ट बिल्कुल सामने है यहाँ पर आशीष। और मैं समझता हूँ कि इलंग्रम जिस तरह से वहाँ पर गिराए गए, जिस तरह से उन्हें इंटरप्ट किया गया, जिस तरह से टैकल करने की कोशिश की गई थी, टैकल के अंदाज में उन्हें धकेला गया था, वो विफल जो हुआ था प्रयत्न, अब यहाँ पर एक खतरा निश्चित रूप से मंडरा रहा है। भले ही चिलचिलाती हुई धूप हो सर के ऊपर, लेकिन खतरे के बादल यहाँ पर साफ नजर आ रहे हैं गुजरात के सर के ऊपर। किक लेने के लिए तैयार होते हुए वहाँ पर इलांग्रम, और देखना है कि क्या जो एक सुरक्षा पंक्ति वहाँ पर पाँच खिलाड़ियों की सामने दीवार बनाकर खड़ी हुई है, वो भेद उसे रोकने में सफल होते हैं नहीं, और पाँचों खिलाड़ियों के बीच से उन्होंने गेंद गोल पोस्ट में दागने की कोशिश की थी, लेकिन सफल नहीं हुए। अच्छा बचाव हुआ गुजरात की तरफ से और खेल आगे बढ़ता हुआ बाएँ तरफ से इस समय आक्रमण करते हुए एक नंबर एकमात्र खिलाड़ी दस नंबर के जर्सी पहने हुए मोइनुद्दीन उस समय गेंद के पोजीशन के साथ है, लेकिन कोई खिलाड़ी सामने नहीं था पास देने के लिए, इसलिए अकेले ही वहां पर छटपटाते रह गए, इंतजार किया और जब तक कि चार नंबर के खिलाड़ी परमार वहां पर पहुंचे वक्त गुजर चुका था। सुरक्षा पंक्ति उन्होंने घेर लिया और मौका जो बन सकता था वो हाथ से जाता रहा। वहां पर हर मौके को तराशना होगा, हर मौके का ये इंतजार करना होगा कि कौन सी गोल वहां पर कहीं ऑफ साइड ना हो जाए। वहां पर काफी तेजी के साथ गोलकीपर आगे निकले थे और वहां पर जैसे ही उन्होंने गोल पोस्ट पे दागने की कोशिश की, सबसे पहले गोलकीपर ने ही गेंद को रोक लिया था। तो निश्चित रूप से वो खतरा जो वहां पर मंडराता हुआ नजर आ रहा था, दीपक ने बहुत ही अच्छी गोल कीपिंग का प्रदर्शन करते हुए कर्नाटक को संकट से बचाया। शायद ऑफ साइड जैसी कोई बात भी होती, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, और लेकिन अभी तक वहां पर गोलकीपर जो है नीचे गिरे हुए हैं और उन्हें सहायता दी जा रही है कि किसी तरह से कोई ज़्यादा गंभीर चोट न हो।
एक बढ़िया प्रयास उन्होंने किया था कि गेंद तक पहुंचकर वहां पर वो गोल रक्षक को छका कर अपनी टीम के लिए इस मैच में अपनी टीम का पहला गोल कर सके और जो बढ़त है कर्नाटक की उसे कुछ हद तक कम कर सके, लेकिन अपने इरादे में कामयाब नहीं हुए। एक लंबा शॉट गोलरक्षक के द्वारा जो कि सीधा पहुंचा वहां पर गुजरात के हाफ में। एक बार फिर एरियल पास के द्वारा गेंद कर्नाटक के हाफ में। गुजरात की टीम इस समय कोशिश कर रही है आक्रमण बनाने की, लेकिन जिस तरह से गेंद को अपने कब्जे में करने की कोशिश की वहां पर एल्बर्ट ने, वो गलत माना रेफरी ने। परिणाम स्वरूप ये फ्री किक अपने ही हाफ में इस समय कर्नाटक की टीम को।
दो शून्य की बढ़त हासिल है कर्नाटक की टीम को। गेंद को जमाया वहाँ पर किरण सरवनन ने। अपने साथी खिलाड़ियों का स्थान देख रहे हैं। लेफ़्ट स्टॉपर गेंद को निकाल दिया थ्रू पास के रूप में एमानुअल के लिए। इमानुअल एक और थ्रू पास के रूप में गेंद को निकालना चाहते थे सतीश के लिए, लेकिन गेंद टच रेखा को पार कर गई थ्रो इन इस समय गुजरात की टीम के लिए, अपने ही हाथ में। मैदान के बीचों बीच एरियल पास अमन शाह के लिए, लेकिन फाउल वहाँ पर कर्नाटक के खिलाड़ी का। तैयार हैं समय अक्षय माल उस फ्री किक को लेने के लिए। और थोड़ी असमंजस की स्थिति है वहाँ पर। संभवतः वी सुरेंद्र प्रसाद सोच रहे हैं कि ये फ्री किक उन्हें लेना है, लेकिन गुजरात के पक्ष में वो फ्री किक था निश्चित रूप से। कर्नाटक के खिलाड़ी इस समय मूव बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जबकि गुजरात की तरफ़ से एक लंबा चिप सीधा पेनल्टी बॉक्स के अंदर गेंद को अंत समय पे अपने हाथों में लिया, ये देखते हुए कि गुजरात के स्ट्राइकर बहुत तेज़ी के साथ उनकी तरफ़ बढ़ रहे थे धर्मेश परमार। लंबा शॉट, गेंद को हेड द्वारा क्लियर किया अनिरुद्ध, और गेंद अंततः पहुँची एक बार फिर से गोलकीपर के पास। गोल रक्षक दीपक, जो कि कर्नाटक के हैं, अब तक बढ़िया खेल का प्रदर्शन उन्होंने किया है अच्छा गोल रक्षण दिखाया है। इसी बीच गेंद एक बार फिर से वहाँ पर पहुँची थी गुजरात के गोलरक्षक के पास और हाथों से लुढ़काते हुए गेंद को उन्होंने निकाल दी है अपने साथी खिलाड़ी अनिरुद्ध सिंह के पास।
अच्छी तालमेल इस समय नज़र आ रही है। गुजरात की थोड़े वक्त के से ही क्यों ना हो, दो तीन मिनट से अच्छी तालमेल निभ रही है, लेकिन मौके जहाँ तक बनाने का सवाल है, लेकिन उस बार उस मौके को अपने हाथ में लिया वहाँ पर सुधीर कोटिका ने और आगे बढ़े, वहाँ पर गेंद सौंपी अपने खिलाड़ी सतीश कुमार के पास, वहाँ पर पास मिला तेज़ी के साथ, जबकि खिलाड़ी वहाँ पर संभालते एडविन कप्तान और वहाँ पर दागते गोल पोस्ट की तरफ़ बचाव किया वहाँ पर सुरक्षा पंक्ति ने गुजरात का। और
फार साइड पर खड़े हुए असिस्टेंट रेफरी के द्वारा फ्री किक गुजरात की टीम के लिए, जो कि दो गोलों से पिछड़ी हुई इस मुकाबले में फ़िलहाल कर्नाटक की टीम के खिलाफ। धीरे धीरे एक दूसरे को पास देकर आगे बढ़ने की कोशिश, लंबा चिप, और जैसे कि महेश, हमने पहले भी कहा कि इस तरह के जो एरियल पास हैं या थ्रू पास हैं, वो बिल्कुल निरुद्देश्य हैं, कोई भी खिलाड़ी उनका वहाँ पर मौजूद नहीं होता और सुरक्षा पंक्ति का काम खासा आसान हो जाता है ऐसे में।
बिल्कुल, जब जब आप पास दें तो आपका खिलाड़ी वहाँ पर होना ज़रूरी होता है, या तो आप देखें कि कहाँ पर आपका खिलाड़ी, वहीं पर आपकी पास जानी चाहिए, लेकिन ऐसा होता नहीं है। हड़बड़ाहट में, जल्दबाजी में कई बार गलतियाँ हो जाती हैं और यहाँ पर पास देने की कोशिश में बिल्कुल कगार पर वहाँ पर डी के थोड़ा सा अंदर की तरफ़ जाने की कोशिश की थी खिलाड़ी ने, वहाँ पर थोड़ा सा संघर्ष करने के लिए विवश किया था।
इमाउल ने, लेकिन जब तक कि वो कुछ कर पाते गेंद टच लाइन के बाहर एक विसल का यहाँ पर आवाज़। नमस्कार, स्वागत है आपका इस दूसरे मध्याह्न के बाद के खेल जो शुरू हो रहा है यहाँ पर गुजरात और कर्नाटक के बीच में। एका ट्रांसस्टेडिया, यहाँ पर जो एका एरिना है वहाँ पर ये मुकाबला खेला जा रहा है पूल बी का, पूल group दो का।
Gentlemen, we welcome you back for the second half of football match between Gujarat and Karnataka.
आज का ये दूसरा मुकाबला Gujarat और कर्नाटक के बीच में, एक तरफ घरेलू Team, दूसरी तरफ कर्नाटक की टीम। लेकिन जैसे हमने आपको बताया कि पहले चार मिनट में पहला गोल वहां पर कर्नाटक की टीम ने दागा था, दूसरा गोल नब्बे मिनट में वहां पर किया था कर्नाटक की टीम ने। तो दो शून्य की बढ़त के साथ जब मध्यांतर के लिए खेल रुका था, 45 मिनट का खेल वहां पर रुका था, तो दो शून्य की बढ़त हासिल थी वहां पर गुजरात के कर्नाटक की टीम के पास। तो निश्चित रूप से दो शून्य की बढ़त के साथ यहां पर कर्नाटक की टीम वो दबाव देखना और यहां पर आगे बढ़ाती है, या दूसरी तरफ जो समय मिला है 15 मिनट का अंतराल में विश्राम करने का, चर्चा करने का, विचार विमर्श करने का, वहां पर गुजरात के टीम को अपने कोच के साथ उसमें क्या रणनीति बदली है वहां पर गुजरात की टीम की, वो देखने लायक बात होगी। हेडर करके बचाव किया आशीष, क्या नई सोच के साथ यहां पर गुजरात की टीम कोई नया चमत्कार करने जा रही है?
रणनीति पर चर्चा ज़रूर हुई होगी मध्यांतर के दौरान अपनी टीम के प्रशिक्षक के साथ इन तमाम युवा खिलाड़ियों की, लेकिन देखना है कि जो रणनीति है उसे किस तरह से अमली जामा पहनाते हैं गुजरात के खिलाड़ी। निश्चित रूप से अब तक उनके जो प्रयास हैं वो फलीभूत नहीं हुए हैं। कर्नाटक की टीम को दो शून्य की बढ़त फिलहाल हासिल है और गुजरात की टीम जो कि इस समय आपके स्क्रीन पर दाईं तरफ से बाईं तरफ आक्रमण कर रही है और कर्नाटक की टीम बाईं तरफ से दाईं तरफ वाले हिस्से में आक्रमण कर रही है। राइट स्टॉपर इस समय गेंद को संभाले हुए, थ्रू पास उनका, लेकिन गेंद को वहां पर अपने कब्जे में किया एल्बर्ट ने। एल्बर्ट ने गेंद पहुंचा दिया इस समय बाएं फ्लैंक में, गेंद को लेकर आगे बढ़ते हुए अक्षय, और अच्छा अवसर हो सकता था जबकि पेनल्टी बॉक्स के अंदर पहुंचे थे अमन शाह, लेकिन वहां पर अपना संतुलन खो बैठे।
तो वो बातों का ध्यान रखना होता है। बिल्कुल हमारे सामने नीचे की तरफ ये जद्दोजहद इस समय चलती हुई साइड लाइन जो है, जो सर्विस टच लाइन है, वहां से अंदर की तरफ ढकेला वहां पर भानु प्रकाश ने और पोजीशन लेते हुए वहां पर फिर अपने खिलाड़ी के पास देते हुए आज लाल मरून कलर की जो जर्सी पहनी हुई कर्नाटक की टीम थोड़ी हावी होकर आज पहले ही कुछ पंद्रह मिनट में उन्होंने जो तेजी दिखाई थी उसके बदौलत दो शून्य की बढ़त उनके पक्ष में हासिल है। और अब इस दूसरे हाफ में जैसे कि हर खेल का एक नियम होता है कि जब आपकी टीम को एक थोड़ी सी बढ़त इस तरह की हासिल हो जाए तो ज़्यादा रिस्क लेकर न खेलें, ज़्यादा जोखिम लेकर न खेलें, लेकिन जब मौका मिले तो उस मौके को आप ज़रूर भुनाएं। उस प्रयास में लगते हुए यहाँ पर दो खिलाड़ी के बीच में थोड़ा सा टैकलिंग, थोड़ा सा ड्रिबलिंग के बाद पोजीशन लिया वहाँ पर गुजरात के खिलाड़ी ने, लेकिन मौका कुछ नहीं, बिल्कुल मध्यान्ह में कि खेल चलता हुआ यहाँ पर गुजरात की तरफ से अल्बर्ट आगे बढ़ते हुए दाहिने तरफ पास दिया उन्होंने, एक लंबी किक और वहां पर देखिए लेने के लिए कोई खिलाड़ी नहीं है। तो ये व्यर्थ जाता है इस तरह का प्रयास, इस तरह का समय और इस तरह की जो आपकी एनर्जी है आप व्यर्थ ही वहां पर जाया कर देते हैं। जब आपका कोई खिलाड़ी वहां पर उसे लेने के लिए तैयार नहीं है, कोई खिलाड़ी वहां पर दिख नहीं रहा हो, ऐसे जगह अगर आप किक करते हैं तो मैं समझता हूं कि वो व्यर्थ ही आपकी एनर्जी, आपकी ताकत, आपका समय आप बर्बाद करते हैं। तो बहुत कुछ सीखने की ज़रूरत आने वाले वक्त के साथ इन नवयुवकों को ज़रूर है यहाँ पर गुजरात के खिलाड़ियों को, लेकिन सीखता आदमी इसी तरह की गलतियों से है और इसीलिए तो कहा जाता है जुड़ेगा इंडिया जीतेगा इंडिया। तो इसी तरह से इस माध्यम से यही स्लोगन और यही भावनाओं के साथ ये खेल यहाँ पर संपन्न हो रहा है आशीष। और जबकि पोजीशन इस समय 20 नंबर के यादव के पास, और वो अब देखना है कि किस तरह की पास देते हैं, जबकि वहाँ पर समानांतर पास, बैक पास में दिया अपने सहयोगी खिलाड़ी के पास, और समय छोटे छोटे पासों के साथ ही इस खेल को आप आगे बढ़ सकते हैं, जीत सकते हैं। लेकिन देखना कि वो छोटे पास क्या वहां पर कोई खिलाड़ी है? बिल्कुल नहीं है, क्योंकि खिलाड़ी बिल्कुल आगे की तरफ और पास वहां पर गया, वहां पर एक एंगल बनाकर तीस कोण का जो कोण बना था वहां पर दागने की कोशिश की थी। फ्री किक वहां पर गुजरात के लिए और उसे कन्वर्ट करने के लिए तीन, चार, अब पांचवा खिलाड़ी जा रहा है उस डी में कि किसी तरह से मौका मिले और उसे भुनाया जाए, कम से कम एक गोल इस मजबूत टीम के साथ वो अर्जित कर पाए। हेडर के जरिए रोकने की कोशिश हुई और गोल वहां पर बहाल किया है और एक गोल के साथ, जैसे कि मैंने कहा कि पांच खिलाड़ी वहां पर गुजरात के मौजूद थे और रक्षा पंक्ति जो पूरी तरह से वहां पर कर्नाटक की थी, बिल्कुल मानो एक पर्दा सा उनके आंखों के सामने आ गया और आखिरकार बहुत ही आसानी के तरह से देखिए वहां पर ये जो थ्रो आया उस थ्रो को बढ़ते हुए उछलते हुए वहां पर खिलाड़ी ने गोल पोस्ट में दागा था। क्रॉस ये जो मौका मिला था वहां पर और साथ निभाते हुए मोइनुद्दीन ने अच्छा पास दिया, वहां पर एक मौका बन सकता है अभी भी उस समय थोड़ी सी वहां पर जद्दोजहद चलती हुई और उस बीच इस गेंद को बाहर निकाल दिया गोल पोस्ट के। शायद मैं समझ रहा हूं कि वहां ये कोशिश हो रही थी कि किस तरह से इंटरप्शन हो और वहां पर जो अभी तक पेनाल्टी किक नहीं दी गई हो उसका इंतजार शायद खिलाड़ी ने किया, लेकिन वो हुआ नहीं। एक साफ सुथरा खेल का प्रदर्शन करते हुए कर्नाटक की टीम ने उसे बचाया, लेकिन फिर भी एक फ्री किक वहां पर मिली है और ये किक की वजह से शायद गुजरात अपनी तरफ से कोशिश करेगा। मोइनुद्दीन फिर तालियां बजाते हुए, हौसले बढ़ाते हुए अपने खिलाड़ियों का कि Come on will do it. थोड़ा खिलाड़ी अभी भी नीचे गिरे हैं, जिस तरह से वहाँ पर चोटिल हुए थे, जिस तरह से वहाँ पर टैकल करते हुए दो पैरों के बीच में जाकर भिड़ंत हुई थी, वहाँ पर खिलाड़ी अभी भी गिरा हुआ है, लेकिन कोई ज़्यादा बड़ी चोट नहीं होनी चाहिए जिस तरह से अंदेशा यहाँ से लगाया जा रहा है। लेकिन मानना पड़ेगा कि एक अच्छी तालमेल इस समय नजर आ रही है गुजरात की तरफ से।
छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों में फुटबॉल स्पर्धा का लेते हुए लुत्फ ये दर्शक आप देखिए, हालाँकि वहाँ पर कर्नाटक के खिलाड़ी बीच मैदान पर लेटे हुए, लेकिन अब खड़े हो रहे हैं। ख्वायरखम गोल किक के लिए तैयार कर्नाटक के गोल रक्षक दीपक, और देखना यह है कि क्या उनका शॉट लेफ्ट फ्लैंक की तरफ जाएगा। जी हाँ, लेफ्ट फ्लैंक की तरफ, लेकिन वहाँ पर गुजरात के खिलाड़ी ने जिस तरह से गेंद को कब्जे में करने की कोशिश की वो गलत माना और ये फ्री किक इस समय कर्नाटक की टीम के लिए गुजरात के हाफ में मध्य रेखा से करीब करीब 10 गज अंदर दूर वाले छोर पर गेंद को जमाए हुए वहाँ पर पंद्रह नंबर की जर्सी में किरण समानांतर पास के रूप में निकाल दिया दाईं तरफ। गेंद लेकर आगे बढ़ने की कोशिश वहाँ पर सुधीर के द्वारा, जिन्होंने अपनी टीम के लिए पहला गोल किया था। एक खिलाड़ी को छकाने की कोशिश, लेकिन गेंद उनसे छिटकती हुई पहुँच गई है इस समय गुजरात के खिलाड़ी के पास। मध्य पंक्ति से गेंद लेकर आगे बढ़ने की कोशिश गुजरात के खिलाड़ियों के द्वारा। मोइनुद्दीन के पास गेंद बिल्कुल मध्य रेखा के नजदीक और गेंद को वहां पर चिप करते हुए तिरछा थोड़ा सा हेड द्वारा गेंद पर नियंत्रण करने की कोशिश की थी, लेकिन अपने प्रयास में सफल नहीं हुए। वहां पर चौदह नंबर की जर्सी में अक्षय, लेकिन अभी भी खिलाड़ी कब्जे में किए हुए गुजरात के गेंद को अपने कब्जे में लेकर आगे बढ़ने का प्रयास दाएँ फ्लैंक से करने की कोशिश उनकी, लेकिन जैसे ही वहां पर गेंद को पेनल्टी बॉक्स के अंदर क्रॉस करने की कोशिश की थी, अपने इरादे में चूके, लेकिन कर्नाटक के खिलाड़ी के पाँव से लगती हुई गेंद गोल रेखा को पार कर गई, जिसकी वजह से इस समय ये फ्री किक है, बल्कि फ्लैग किक है वहां पर गुजरात की टीम के लिए। मोइनुद्दीन ने इस बार हल्के से गेंद को सरकाया, लेफ्ट फुटर लगाया, गेंद हवा में थोड़ी सी तैरती हुई अंदर की तरफ आई, लेकिन किसी भी गुजरात के फील्ड खिलाड़ी के काफ़ी पीछे जाकर गेंद टप्पा खाती हुई बाहर की तरफ निकल गई और इस तरह से ये इस समय थ्रो इन पक्ष में है कर्नाटक की टीम के लिए। अपने गोल बॉक्स के समानांतर कर्नाटक दो एक से बढ़त हासिल किए हुए इस मुकाबले में गुजरात के खिलाफ। थ्रो इन के बाद गेंद को संभाला, लेफ्ट फुटर लगाकर गेंद को पहुँचा दिया इस समय दाएँ फ्लैंक में कर्नाटक के खिलाड़ी मैतई का तिरछा पास, लेकिन बीच में ही हेड द्वारा शानदार तरीके से गेंद को क्लियर करने में कामयाब रहे इस अवसर पर गुजरात के राइट स्टॉपर।
अच्छा मूव बनाने की कोशिश की थी बाएँ फ्लैंक से गुजरात की टीम के कप्तान मोइनुद्दीन ने। मोइनुद्दीन एक बार फिर से गेंद को संभालने में कामयाब रहे और बैक पास के रूप में हालाँकि गेंद उन्होंने निकाली थी अमन शाह के लिए, लेकिन प्रतिद्वंदी टीम के खिलाड़ी के पाँव से लगने के साथ ही गेंद बाहर चली गई और थ्रो इन इस समय गुजरात की टीम के लिए। मोइनुद्दीन बाएँ तरफ़ से प्रवेश करते हुए पेनल्टी बॉक्स के अंदर उनका क्रॉस आता हुआ पेनल्टी बॉक्स के ऊपर गेंद पहुँची, लेफ़्ट फुटर वहाँ पर, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं। अक्षय की एक कोशिश थी, ताकतवर लेफ़्ट फुटर लगाया था, लेकिन सुरक्षा पंक्ति से टकराती हुई गेंद इस समय पहुँच चुकी है। एक बार फिर से गुजरात के हाफ़ में दूर वाले छोर पर गेंद कि वो गोल मुहाने तक पहुँचे, लेकिन गुजरात के खिलाड़ी किसी किस्म का कोई अवसर वहाँ पर देने को बिल्कुल भी मूड में नज़र नहीं आ रहे। लेकिन कर्नाटक के खिलाड़ियों ने एक बार फिर से कोशिश ज़रूर की थी, वहाँ पर प्रशंसा करनी होगी सुरेंद्र प्रसाद की, लेकिन बहुत ज़्यादा देर तक गेंद को अपने कब्जे में नहीं कर पाए और उसका लाभ उठाया गुजरात की सुरक्षा पंक्ति ने, गेंद को क्लियर किया। दूर वाले छोर से दाईं तरफ़ से मैदान के आक्रमण बनाने की कोशिश गुजरात की टीम के द्वारा, लेकिन वहाँ पर फाउल और देखना यह है कि क्या वहाँ पर पीला कार्ड दिखाएँगे। जी हाँ, पीला कार्ड वहाँ पर दिखाया गया है इस समय कर्नाटक के खिलाड़ी को।
अनिरुद्ध को अनिरुद्ध को देने की कोशिश की थी और इस बार फिर आगे की तरफ़ बढ़ाते हुए दो खिलाड़ियों के बीच में से निकालने की कोशिश, लेकिन वहाँ पर जो जद्दोजहद हुई, पोजीशन खोया और बारह नंबर की जर्सी पहने हुए यहाँ पर खिलाड़ी आगे की तरफ़ बढ़ते हुए, जहाँ तक कर्नाटक का सवाल है बारह नंबर की जर्सी पहने हुए खिलाड़ी प्रदीप, जो कि पहले चेंज के रूप में आए हैं कर्नाटक के लिए, उन्होंने गेंद का पोजीशन लिया और एक लंबी किक जो कि हाफ़ लाइन के बिल्कुल बाहर है और गुजरात के पक्ष में है। इस समय बिल्कुल कगार पर, मध्यान्ह रेखा पर खेल चलता हुआ तेरह तेरह नंबर की जर्सी पहने हुए इस समय खिलाड़ी आक्रमण पर लगे हुए हैं। एक खिलाड़ी नीचे गिरता हुआ, लेकिन मौका है वहाँ पर और जैसी दागने की कोशिश की थी एलांग्रम ने, गेंद पैर से टकराई खिलाड़ी के और डिफ्लेक्ट हो गई। उसमें जो एक सूत्रता नज़र नहीं आई, थोड़ी सी वो उसमें कमी नज़र आई है, उसी की वजह मैं समझता हूँ कि यहाँ पर कर्नाटक की टीम गोल करने में कामयाब नहीं हुई, लेकिन वो काफ़ी देर के बाद जो मौका मिला था, सर से वहाँ पर टकराने की कोशिश की थी, गेंद को हाथ सर पे लेने की कोशिश की थी खैर कपम ने, लेकिन सर कहीं गेंद कहीं और गोल पोस्ट का वो क्षेत्र खाली रहा, खतरा टला और फिर गुजरात पोजीशन लेकर आगे की तरफ़ बढ़ते हुए एक रणनीति के तहत यहाँ पर अमन शाह ने पास दिया अपने सहयोगी खिलाड़ी के पास। टच लाइन से गेंद बाहर की तरफ़ निकली, यहाँ पर थ्रो इन मिलेगी कर्नाटक की टीम को और कर्नाटक की टीम के खिलाड़ी इस समय भानु प्रकाश वो थ्रो इन लेते हुए दाहिने छोर पर उन्होंने कगार पर दिया था, लाइन पे दिया था, लेकिन वहाँ पर चेस्ट आगे करके उसे थामने की कोशिश की थी सुरेंद्र प्रसाद ने, कामयाब नहीं रहे। और फिर टच लाइन के बाहर फिर एक थ्रो इन पक्ष में यहाँ पर कर्नाटक के। कर्नाटक के खिलाड़ी इस समय भानु प्रकाश ये थ्रोइंग लेते हुए और चार नंबर के खिलाड़ी वहाँ पर खैर कपम संघर्ष करते हुए, जबकि तेरह नंबर के खिलाड़ी अब वहाँ पर पहुँचे हैं, जिन्होंने कि इस संघर्ष में साथ दिया एलांग्रम ने। और खतरा अभी भी पक्ष में है दूसरे पाले में, यानी गुजरात के खिलाफ अभी भी खतरा बना हुआ है, क्योंकि सारे खिलाड़ी एक तरफ़ नज़र आ रहे हैं, केवल सुरक्षा पंक्ति तीन खिलाड़ियों की दो खिलाड़ी इस समय मध्यान्ह रेखा पर जूझ रहे हैं और पहरेदारी करवा रहे हैं वहाँ पर मोइनुद्दीन 11 और 15 नंबर के खिलाड़ी द्वारा। और किस तरह की खतरा वहाँ पर मोइनुद्दीन द्वारा महसूस किया जा रहा है, एक तरफ़ खतरा है गोल का और दूसरी तरफ़ पहरेदारी हो रही है यहाँ पर मोइनुद्दीन पे। तो अगर खेल को हम पूरी तरह से देखें तो ज़्यादा खतरा जिस खिलाड़ी से है उसी के ऊपर शिकंजा कसते हुए नजर आ रहे हैं यहाँ पर सिक कर्नाटक के जो सुरक्षा पंक्ति के खिलाड़ी हैं। मोइन के पास गेंद न जाए, बस यही उनकी मैं समझता हूँ एक सोची समझी रणनीति है और ये रणनीति कभी-कभी घातक भी साबित हो जाती है।
और कर्नाटक के प्रशिक्षक इस समय अपने खिलाड़ी को कह रहे हैं कि आगे की तरफ़ जाइए, लंबा
Jersey number 4, Khwarat, Khwaratpan Commandant is replaced by jersey number 7, Sar, uh, Sarath Mohan.
shot और सीधा goal post के दाईं तरफ़ से बाहर निकलता हुआ, जिसका निश्चित रूप से कोई लाभ वहाँ पर नहीं मिलने वाला था। गुजरात की टीम के खिलाड़ी इस समय इमैनुअल गेंद को संभाले हुए, लंबा एरियल पास, लेकिन आसानी के साथ गेंद को वहाँ पर क्लियर कर दिया। एक बार फिर से गुजरात के हाफ में गेंद, कर्नाटक के खिलाड़ी गेंद को संभाले हुए सुरेंद्र के पास गेंद थी, लेकिन इसी बीच फाउल हुआ इससे पूर्व और ये फ्री किक इस समय गुजरात की टीम के लिए। गुजरात के राजेश कुमार यादव अपने साथी खिलाड़ियों का स्थान देखते हुए मध्य रेखा से करीब करीब तीन या चार गज अंदर इस फ्री किक को लेने के लिए तैयार। गेंद को निकाला वहाँ पर रुद्र के लिए और रुद्र सिंह इससे पहले कि गेंद को पेनल्टी बॉक्स के ऊपर चिप करने का प्रयास कर पाते, प्रतिद्वंदी टीम के खिलाड़ी के शरीर से गेंद टकराई और बाहर चली गई टच रेखा के थ्रो इन। लगातार दूसरा थ्रो इन इस समय पक्ष में गुजरात की टीम के लिए। पेनल्टी बॉक्स के समानांतर लंबा थ्रो इस बार पेनल्टी बॉक्स के अंदर एक संभावना पैदा करने की कोशिश, लेकिन अपने इरादे में कामयाब नहीं होते हुए गेंद को दूर वाले छोर पर डेरेन फ्लिप ने संभाला है और अब दाएँ फ्लैग से आक्रमण करने की योजना बनाती हुई गुजरात की टीम, लेकिन गेंद उनके किसी भी खिलाड़ी की पहुँच से ज्यादा काफी बाहर थी। धर्मेश परमार हालाँकि उन्होंने अंतिम समय पर एक कोशिश जरूर की, लेकिन तब तक काफी देर हो चुकी थी और गेंद गोल रेखा को पार कर गई थी। गोल किक इस समय कर्नाटक की टीम के लिए। गोलरक्षक दीपक ने गेंद को गोल बॉक्स के ठीक ऊपर जमाया, एक लंबा शॉट लगाकर गेंद को पहुंचा दिया है गुजरात के हाफ में। कर्नाटक दो एक से आगे है इस पूल बी के मुकाबले में, जो कि छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों के अंतर्गत इस समय अहमदाबाद के ट्रांसस्टेडिया में खेला जा रहा है। लगातार दोनों तरफ से, दाएं और बाएं तरफ से आक्रमण और प्रत्याक्रमण का सिलसिला जारी है, जबकि गुजरात की टीम के मोइनुद्दीन ने एक बहुत ही अच्छा बैक पास निकाला है वहां पर बैक हील के जरिए अपने साथी खिलाड़ी के लिए, रुद्रा रुद्रा जडेजा के लिए, रुद्र सिंह जडेजा के लिए, लेकिन इसी बीच प्रतिद्वंदी टीम के खिलाड़ी के पांव से लगती हुई गेंद बाहर निकल गई और ये फ्लैग किक का अवसर इस समय गुजरात की टीम के लिए। देखना है कि क्या इस अवसर का लाभ वहां पर उठा पाते हैं या फिर नहीं। मोइनुद्दीन हमेशा की तरह एक बार फिर से तैयार, हवा में तैरता अंदर की तरफ आता हुआ कर्लिंग फ्री किक उनका, लेकिन उसका लाभ उठा पाने में कोई भी गुजरात का खिलाड़ी वहां पर इस अवसर में कामयाब नहीं हुआ, जबकि वहां पर ये फ्री किक के लिए गेंद एक बार फिर रखी जा रही है और रेफरी जो कि आज के हैं रामदासन, उन्होंने कहा कि जिस जगह पे फाउल हुआ है उस जगह पर आप गेंद को रखिए। मोइनुद्दीन को ये चेतावनी देते हुए, और इस समय उनके सामने खड़े हुए हैं बारह नंबर की जर्सी में प्रदीप कुमार, जो कि परिवर्तित खिलाड़ी के रूप में आए थे। आप पीछे की तरफ हटते हुए रेफरी का इशारा, कम से कम दस गज की दूरी को बनाए रखें। मोइनुद्दीन की हवा में लहराती हुई ये फ्री किक, लेकिन एक बार फिर से हेड द्वारा गेंद को जो गोल में परिवर्तित करने का एक प्रयास था,
उस गेंद को मौका बनेगा। यहाँ पर मोइन को घेरे हुए दो खिलाड़ी, सारी पहरेदारी, चौकीदारी या कहिए कि इंतजामात जो किए गए हैं वो नजर आ रहा है कि मोइन पे ज़्यादा फील्डिंग लगाई गई है कि उन्हें वंचित रखा जाए पोजीशन लेने के लिए। जबकि ग्यारह नंबर के खिलाड़ी इस समय रुद्रराज सिंह लेकर आगे बढ़ते हुए थोड़ा सा वहां पर प्रयत्न हुआ दो खिलाड़ियों के बीच में, फिर सामने नजर आए मोइनुद्दीन जो कि डी की तरफ आगे बढ़ रहे हैं कि पास उनके तरफ मिले तो मौका ताड़े और अपना जो लक्ष्य है उसकी तरफ वो गेंद को दाग दे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। अब यहां पर फिर मोइनुद्दीन गोल पोस्ट के बिल्कुल सामने खड़ा है, क्या वहां तक पहुंचेगी गेंद या उसके पहले गोलकीपर उसे थाम लेंगे? गोलकीपर ने थामा, लंबी किक, अब दो खिलाड़ी उसके पीछे भागते हुए वहां पर गेंद को जाकर रोकने की कोशिश, लेकिन आक्रमण इस समय गुजरात के पोस्ट की तरफ खतरे में इस समय गुजरात के वहां पर खिलाड़ी, लेकिन गेंद वहां पर बाहर जाती हुई गोल पोस्ट के।
गेंद को हल्के से पास के रूप में वहां पर बढ़ा दिया था सतीश कुमार के लिए और सतीश कुमार ने गेंद को एक समानांतर पास के रूप में अपने साथी खिलाड़ी की तरफ बढ़ाना चाहा था, लेकिन कोई भी खिलाड़ी उस गेंद को अपने कब्जे में नहीं कर पाया।
गोलरक्षक अजमल की तरफ गेंद, एक लंबा शॉट लगाकर गेंद को पहुंचाने का प्रयास कर्नाटक के हाफ में, लेकिन उससे पहले ही गेंद को अपने कब्जे में किया था कर्नाटक के सुरक्षा पंक्ति के खिलाड़ी ने, बल्कि मध्य पंक्ति के खिलाड़ी थे वहां पर, और गेंद को अंततः छीनने में कामयाबी हासिल एक बार फिर से करते हुए कर्नाटक के खिलाड़ी। कर्नाटक के खिलाड़ी इस समय लगातार कोशिश कर रहे हैं कि गेंद को अपने कब्जे में करें। जिग्नेश से होती हुई गेंद पहुंची एक बार फिर से पेनल्टी बॉक्स के अंदर और वहां पर कोशिश सुरेंद्र की, लेकिन अपने इरादे में कामयाब नहीं। बाएं छोर पर लगातार कर्नाटक के खिलाड़ी इस समय एक दूसरे को पास देकर आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। लगभग अट्ठासीवें मिनट में इस समय ये खेल चल रहा है और जो निर्धारित समय है उसकी समाप्ति में मात्र यहाँ पर दो मिनट का समय और बाकी है। देखना दिलचस्प होगा कि इंजरी टाइम में यहाँ पर और कितना दिया जाता है। इस समय गुजरात के पाँच नंबर की जर्सी के स्थान पर सात नंबर के खिलाड़ी बीच मैदान पर प्रवेश कर रहे हैं।
Gujarat substitution, jersey number
जिग्नेश बीच मैदान पर, जबकि मैदान से बाहर आए हैं आदित्य झा।
5, Aditya Jha is replaced by jersey number 7, Jignesh. Another substitution, jersey number 19,
तो substitution इस समय होता हुआ गुजरात की टीम की तरफ से। गुजरात की टीम इस समय एक गोल से पिछड़ी हुई और जैसा कि आप जानते हैं कि इन राष्ट्रीय खेलों में Gujarat को इस स्पर्धा में स्थान मेजबान होने के नाते मिला है।
Darren Philip is replaced by jersey number 15, Harshal Parekh.
बाईं तरफ से फिर से प्रयास, लेकिन सीधा गोलरक्षक के हाथ में, कोई भी खिलाड़ी आसपास नहीं था कर्नाटक का। इस समय गुजरात की टीम के खिलाड़ी मोइनुद्दीन गेंद को वहां पर निकाला अपने साथी खिलाड़ी के लिए, सैयद, और उसके बाद एक बार फिर से गेंद कब्जे में किए हुए अक्षय। अक्षय ने बाईं तरफ गेंद को निकाला, मोइनुद्दीन गेंद पर झपटे, गेंद को निकाल दिया राइट स्टॉपर के स्थान पर अपने खिलाड़ी के लिए। फिर से मोइनुद्दीन के पास गेंद, फ्लैंक बदलते हुए एक अच्छे स्कीमर की भूमिका निभाते हैं मोइनुद्दीन। बीच बीच में स्ट्राइकर की भूमिका में आपको नजर आते हैं और बीच बीच में एक विड्रॉन मिडफील्डर के रूप में भी वो अपना काम करते हुए नजर आते हैं। काफ़ी प्रतिभावान खिलाड़ी हैं और आज अपने प्रदर्शन से उन्होंने खासतौर पे काफ़ी मुतासिर किया है। खासतौर से अपनी फ्री किक से दाएं और बाएं पैर दोनों से ही यकसा फ्री किक लेने में पूरी तरह से सक्षम है वो।
थोड़ा सा वक्त ले रही है अपनी तरफ से, जानते हैं कि अब ज़्यादा वक्त नहीं है, एक्स्ट्रा टाइम ये चल रहा है और यहाँ पर अब कोई ज़्यादा प्रयत्न नहीं होने चाहिए, लेकिन इस प्रयत्न में कभी कभी आप मुकाबला गंवा देते हैं क्योंकि सामने वाली टीम उतने ही तेज़ी के साथ आक्रमण करने की कोशिश करते हैं, लेकिन इस समय पास पे पास अपने खिलाड़ियों के पास दिए जा रहे हैं। धीरे धीरे देखिए आप सामने, पीछे, आगे, बाईं तरफ, दाहिनी तरफ, सब टाइम किलिंग वाली जो बात है वो यहाँ पर मुस्तैदी नजर आ रही है। काफी तेजी के साथ चौबीस नंबर के खिलाड़ी वन टू वन का इक्वेशन बनता हुआ नजर आया, लेकिन गोल लाइन के बिल्कुल बाहर निकल गई और मौका जो बन सकता था वहां पर वहां पर गंवाया।
राजेश कुमार यादव ने उन्हें अच्छी तरह से मार्क किया हुआ था, कोई मौका नहीं दिया उन्होंने वहां सतीश कुमार के लिए और एक सही मार्किंग जो एक डिफेंडर को की जानी चाहिए वो उन्होंने करके दिखाई।
कर्नाटक की टीम ने। बिल्कुल, और इसके साथ लंबे विशल यहाँ पर होती हुई इस बात का परिचय के मुकाबला आखिरकार दो एक के साथ ये कर्नाटक की टीम ने जीत लिया। और जिस तरह से खिलाड़ी, तीन चार खिलाड़ी मैदान पर गिरे हुए हैं, इससे ये मालूम पड़ता है कि वो काफ़ी राहत की सांस लेते हुए नजर आ रहे हैं। तो आज ग्रुप बी में ये जो मुकाबला खेला गया, यहाँ पर गुजरात और कर्नाटक के बीच में एक तरफ घरेलू टीम और दूसरी तरफ यहाँ पर कर्नाटक की टीम। तो यहाँ पर गुजरात की टीम ने दो एक से यहाँ पर मात खाई है और Karnataka की टीम ने पहले ही हाफ में दो गोल कर दिए थे, तो दो एक की बढ़त के साथ कर्नाटक की टीम ने मुकाबला जीत लिया है।
Final score for Gujarat is 1 and for Karnataka is 2.
The 36th National Games uh, and football action begins there at Transtadia. This stadium has played host to Kabaddi before. Now football action taking place in Transtadia. And the opening game today in the men's section had a wonderful opportunity for two teams to test it out. Karnataka managing to get the upper hand of host Gujarat. And to talk about more about the game, I have Karnataka's coach E. Shivamani, also the captain of the winning team, joining us this afternoon. How would you look at the performance of the team, coach? Uh, were you happy with the way the team performed?
Yeah, first of all, I thank my player. They played very well as far as our uh, this one system. They played very well. They give the potential what they have. They did a fantastic job. Even though Gujarat have the upper hand because they're playing the hometown, so even the boys gave everything what we need. As as a coach, I'm very happy regarding the performance of the coach of the players.
Okay, uh, how do you look at the intense heat here? Is it difficult for the players to survive, or do you feel that you know a match in the evening would have been much better, or uh, is the team of Karnataka comfortable in playing in these extreme conditions?
Now we are comfortable playing uh, the, in the in the hot sun, but it is I think the humidity is little bit high in Gujarat. Even though uh, players manage to play.
But looking at the draw, how would you look at your your group? You know, do you feel that uh, it's a group of death, or do you see a comfort, or that you can breathe easy in this group, having got a win under your belt against Gujarat?
Now every match is a competition now for us. Uh, we are in the pool against now Gujarat, Punjab, and West Bengal. So that is a tough pool.
Okay, uh, Captain, I want your thoughts on this particular match. How difficult was it? You all had a 2 0 lead. Gujarat came back in the second half much stronger. Did you feel that you lacked the intensity in the second half?
Yes. Good evening. Second half, We were shaky little bit. First half we were getting the chance, but we couldn't score anything. We converted two. Second half also we got chances, but we didn't score anything.
Okay, uh, coming back to the coach, coach, how would you look at uh, the tournament ahead? You know, do you look uh, every team that participates in the national games is looking for a gold? But how do you look at the experience that your team brings about, you know, purely in terms of playing at the big stage? Do you feel this is a great exposure for the Karnataka team at the national level?
Of course, of course, this is a great example for the boys because I got a very good insight who can deliver the goods on time. So I also, as, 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 a, as a coach, I also feel aim for high. I told my boys to perform well each and every match. Don't think of too much. Every match, every every match has to be, has to be as their performance.
Okay, one final word before I let you go. Uh, looking at uh, Gujarat as a host, you know, after seven years, we are getting the national games. Do you feel it's a great opportunity for the boys to perform and to excel?
Yeah, uh, it's a very, very great opportunity for the boys because some boys can really make a career from here because even though now the upcoming uh, second division is going to come, I League is going to commence, and the ISL is going to commence. This is a very good for the every players, good platform for them if they play very well over here.
Okay, thank you and appreciate both of you joining us.
Thank you very much.
A comfortable win. Enjoy that win there. So that's it. It's been a great start there for the team from Karnataka, managing to get a 2-1 win against host Gujarat. They have West Bengal in their group, so it's not going to be easy for the team from Karnataka, but a great start to the 36 National Games by the team from down south. That's it, and back to the studios.